हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का study Nonstop चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग 25 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे General Science के। सभी क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे क्योंकि सारे क्वेश्चंस मैंने रेलवे के प्रीवियस ईयर एग्जाम से लिए हैं। सभी क्वेश्चन रेलवे के किसी न किसी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, तो सारे ही क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। और इसी तरह से मैं डेली आपको 25 क्वेश्चंस की सीरीज सॉल्व कराता हूँ डेली रात को 8 बजे। तो अगर आप नए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि अगला वीडियो अपलोड होते ही उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक धातु और अधातु के रूप में कार्य नहीं करता? तो यहाँ पे बताना है कौन सा धातु और अधातु के रूप में कार्य नहीं करता है। तो जो अर्ध धातुएं होती हैं जिनको उपधातु या मेटलॉइड्स कहते हैं, ये जो है धातु और अधातु दोनों के रूप में कार्य करती हैं, यानी कि इनमें धातु और अधातु दोनों के गुण पाए जाते हैं। ठीक है, इनको क्या कहते हैं? अर्ध धातु कहते हैं या उपधातु कहते हैं। ये टोटल कितने होते हैं? तो ये टोटल 7 होते हैं। और कौन-कौन से होते हैं? तो ये जो है तेरहवां ग्रुप आप देख रहे हैं, तेरहवें ग्रुप में बोरॉन से एक जिग जैग लाइन शुरू होती है जिसमें 7 टोटल तत्व हैं और वो सभी क्या होते हैं? उपधातु होते हैं। कौन-कौन से हैं? तो ये हो गया बोरॉन, फिर सिलिकॉन, फिर जर्मेनियम, फिर क्या है आर्सेनिक, फिर है एंटीमनी, फिर टेल्यूरियम और फिर पोलोनियम। तो ये टोटल 7 तत्व हैं जो कि पीरियोडिक टेबल में एक जिग जैग लाइन के रूप में होते हैं। ठीक है, तो इनको क्या कहते हैं? इनको कहते हैं उपधातु या अर्धधातु या मेटलॉइड्स कहते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? आर्सेनिक, बोरॉन और जर्मेनियम। ये क्या है? ये तीनों मेटलॉइड्स हैं यानी कि उपधातुएं हैं। और बिस्मथ क्या है? तो बिस्मथ इसका राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि पूछा गया है कौन धातु और अधातु के रूप में कार्य नहीं करता। ठीक है, तो आर्सेनिक, बोरॉन और जर्मेनियम ये उपधातु हैं यानी कि धातु और अधातु दोनों के गुण पाए जाएंगे। बिस्मथ में ऐसा नहीं होगा। बिस्मथ क्या है? तो बिस्मथ यहाँ पर है। ठीक है, तो बिस्मथ क्या होगा? ये धातु होगा। बिस्मथ क्या है? मेटल है। और ये जो जिग जैग लाइन है ये धातुओं को अधातुओं से अलग भी करती है। ठीक है, जो जिग जैग लाइन है इसके बाईं तरफ जितने भी तत्व हैं वो सभी क्या है? धातु, यानी कि इधर की तरफ बाईं तरफ जो है सभी क्या है? धातु हैं। और दाईं तरफ यानी कि इधर की तरफ जो भी हैं वो क्या है? ये नॉन मेटल्स हैं यानी कि अधातु हैं। तो बिस्मथ आपका इस तरफ है, बाईं तरफ जिग जैग लाइन के बाईं तरफ है, तो इसलिए क्या हो जाएगा? धातु हो जाएगा, मेटल हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक अदीप्त वस्तु है? तो यहाँ पे बताना है कौन सी एक अदीप्त वस्तु है। तो अदीप्त वस्तुएं क्या होती हैं? अदीप्त वस्तुएं जिनको कहते हैं नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट। तो ये क्या होती हैं? जो दूसरे के प्रकाश से दिखाई देती हैं या चमकती हैं, इनका खुद का प्रकाश नहीं होता, उनको कहते हैं अदीप्त वस्तुएं या नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जुगनू, तारे और जलती हुई मोमबत्ती, इनका जो है क्या होता है? खुद का प्रकाश होता है। तो यानी कि ये अदीप्त वस्तुएं नहीं हैं, इनको कहते हैं प्रदीप्त वस्तुएं। जिनका खुद का प्र-, प्रकाश होता है उनको कहते हैं प्रदीप्त वस्तुएं, और जिनका खुद का प्रकाश नहीं होता है, दूसरे के प्रकाश से दिखाई देती हैं या चमकती हैं, तो उनको कहते हैं अदीप्त वस्तुएं।
ठीक है, तो ये जुगनू तारे जलती हुई मोमबत्ती ये प्रदीप्त वस्तु हो गई। चाँद जो है इसका खुद का प्रकाश नहीं होता है, सूर्य के प्रकाश से चमकता है, तो ये कैसा होगा, ये अदीप्त। ठीक है, तो कोई जरूरी नहीं कि चमकता हो तभी जो है वो अदीप्त में आएगा। कोई भी वस्तु जो सूर्य के प्रकाश से या किसी भी प्रकाश से दिखाई पड़ती है तो वो भी अदीप्त होगी। जैसे कुर्सी, मेज, किताब, ये सब भी क्या होंगी, अदीप्त वस्तु होंगी, क्योंकि इनका खुद का प्रकाश नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन मनुष्यों में एक अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं है? तो अंतःस्रावी ग्रंथियां क्या होती हैं? अंतःस्रावी ग्रंथि या एंडोक्राइन ग्लैंड्स, ये क्या होती हैं? तो ये अपना हार्मोन सीधे ब्लड में छोड़ती हैं, इनको किसी नलिका की जरूरत नहीं होती है, तो इनको अंतःस्रावी ग्रंथि कहते हैं। और इसके उल्टा होती है बहिर्स्रावी ग्रंथि। बहिर्स्रावी ग्रंथि क्या होती है? तो ये अपना प्रोडक्ट एंजाइम या हार्मोन जो भी होता है, ये अपना प्रोडक्ट जो है किसी नलिका के माध्यम से जहाँ पहुँचाना होता है वहाँ पहुँचाती हैं। ठीक है, तो इनको बहिर्स्रावी ग्रंथि कहते हैं या फिर इनको एक्सोक्राइन ग्लैंड कहते हैं। तो इसमें कौन कौन सी होती हैं? तो इसमें हो जाती है आपकी यकृत और स्वेद ग्रंथि। स्वेद ग्रंथि जिसको पसीने वाली ग्रंथि कहेंगे, स्वेद ग्रंथि, और इसके अलावा लार ग्रंथि, लार ग्रंथि, और इसके अलावा दुग्ध ग्रंथियाँ यानी कि मैमरी ग्लैंड, ये सभी क्या होती हैं? तो ये सभी क्या होती हैं? बहिर्स्रावी ग्रंथियाँ, यानी कि अपना प्रोडक्ट जो है किसी नलिका के माध्यम से पहुंचाती हैं। ठीक है, और अंतःस्रावी ग्रंथि इनको किसी नलिका की जरूरत नहीं होती है। तो अंतःस्रावी ग्रंथियाँ कौन कौन सी हैं? तो यहाँ पे आप डायग्राम में देख सकते हैं, पिट्यूटरी ग्लैंड यानी कि पीयूष ग्रंथि, पीयूष ग्रंथि, पीनियल ग्लैंड यानी कि शीर्ष ग्रंथि इसको कहते हैं हिंदी में, शीर्ष ग्रंथि। और फिर है थाइमस, और यहाँ पे थायराइड ग्लैंड है, और ये है एड्रीनल ग्लैंड, और यह है पैंक्रियाज, पैंक्रियाज यानी कि अग्नाशय, अग्नाशय। तो अग्नाशय जो होती है ये अंतःस्रावी और बहिर्स्रावी ग्रंथि दोनों की तरह कार्य करती है। ठीक है, तो इसको मिश्रित ग्रंथि कह सकते हैं, ये मिश्रित ग्रंथि होती है, इसको याद रखिएगा। मिश्रित ग्रंथि अगर पूछा जाए कौन सी होती है तो अग्नाशय, जो कि अंतःस्रावी और बहिर्स्रावी दोनों की तरह कार्य करती है। और यहाँ पे ओवरी है, ओवरी यानी कि अंडाशय, और टेस्टिस यानी कि वृषण। तो टेस्टिस जो है मेल में होता है और ओवरी जो है फीमेल में होता है। तो ये दोनों भी क्या है, ये अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं। अब यहाँ पे ऑप्शन देखिए कौन सा अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं है, तो यकृत, यकृत क्या है, बहिर्स्रावी ग्रंथि है। बाकी इसके अलावा पीयूष ग्रंथि, शीर्ष ग्रंथि और अधिवृक्क ग्रंथि यानी कि एड्रीनल ग्लैंड। एड्रीनल ग्लैंड को क्या कहते हैं, अधिवृक्क कहते हैं। तो यहाँ पे ये जो है सभी क्या है, अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं, यकृत इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विद्युत रोधियों की प्रतिरोधकता होती है। तो विद्युत रोधी यानी कि कुचालक, तो जो कुचालक होते हैं उनकी प्रतिरोधकता क्या होती है? तो जो प्रतिरोधकता होती है यानी कि रजिस्टिविटी, तो ये किसी पदार्थ का वह गुण होती है जो इसके अंदर से प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा का विरोध करती है। ठीक है, यानी कि इसके अंदर से विद्युत धारा आसानी से पास नहीं हो सकती।
तो जो कुचालक होते हैं उनकी प्रतिरोधकता ज़्यादा से ज़्यादा होती है और जो सुचालक होते हैं उनकी कम होती है। सुचालक जो होंगे वो अपने अंदर से विद्युत धारा आसानी से प्रवाहित होने देते हैं, यानी कि उनकी प्रतिरोधकता क्या होती है, कम होती है। तो यहाँ पे कुचालक की प्रतिरोधकता क्या होती है, ज़्यादा होती है। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा किसकी दी गई है, सबसे ज़्यादा किसमें दी गई है, तो आप देखेंगे बी ऑप्शन में सबसे ज़्यादा दी गई है, ten to the power twelve से लेकर के ten to the power seventeen ohm तक। ठीक है, तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है, एक गेंद को 10 मीटर की ऊंचाई से गिराया जाता है, वो ज़मीन पर टकराती है और 2.5 मीटर की ऊंचाई तक वापस उछल जाती है। तो टकराव के दौरान गतिज ऊर्जा में कितने प्रतिशत की हानि होगी? तो कोई गेंद है, इसको गिराया जाता है कितनी ऊंचाई से, 7.5 मीटर की ऊंचाई से गिराया जाता है और ये ज़मीन पर टकराती है और फिर से उछलती है कितनी ऊंचाई तक, 2.5 मीटर की ऊंचाई तक उछलती है और फिर से फिर आ जाएगी ज़मीन पर टकराएगी। तो यहाँ पे यही बताना है कि टकराव के दौरान गतिज ऊर्जा में कितने प्रतिशत की हानि होगी। तो अब यहाँ पे टकराव के दौरान इसमें गतिज ऊर्जा किसके बराबर होगी, काइनेटिक एनर्जी जब ये 2.5 की ऊंचाई से गिरेगी तब अलग होगी और 7.5 की ऊंचाई से गिरेगी तब अलग होगी। तो दोनों का हमें अंतर निकाल लेना है। ठीक है, तो उससे जो है हम प्रतिशत हानि निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे जो है गतिज ऊर्जा किसके बराबर होगी, तो इसकी स्थितिज ऊर्जा के ही बराबर होगी, क्योंकि यहाँ पे जब ये गेंद रखी है ऊंचाई पर तो इसमें स्थितिज ऊर्जा होगी पोटेंशियल एनर्जी, और जब ये ऊंचाई पर रखी है तो इसमें मैक्सिमम पोटेंशियल एनर्जी होगी, अधिकतम स्थितिज ऊर्जा होगी। और जब छोड़ देंगे ज़मीन पर गिरने लगेगी तो वही स्थितिज ऊर्जा गतिज ऊर्जा में परिवर्तित होने लगेगी, और जितनी स्थितिज ऊर्जा यहाँ पे जब ये रखी थी उस समय थी, उतनी गतिज ऊर्जा जब ये टकराएगी तब होगी। ठीक है, तो यहाँ पे स्थितिज ऊर्जा ही गतिज ऊर्जा के बराबर होगी। तो काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी जब ये 10 मीटर की ऊंचाई से गिराई जाएगी, तो काइनेटिक एनर्जी यहाँ पे m into G into H के बराबर होगी, m into G into H, जो कि स्थितिज ऊर्जा का फॉर्मूला होता है, लेकिन स्थितिज ऊर्जा के बराबर ही काइनेटिक एनर्जी होगी, तो यहाँ पे इसलिए जो है m into G into H के बराबर होगी। ठीक है, तो m इंटू जी, तो जो बॉल है उसका द्रव्यमान तो सेम ही रहेगा, m ही रहेगा दोनों के लिए, और ग्रेविटी का मान भी सेम रहेगा, लेकिन ऊंचाई जो है अलग अलग है। तो m into G into H पहली बार है 10 मीटर, तो 10 हो गया, तो यहाँ पे टेन एम जी आ गई पहली गति ऊर्जा, काइनेटिक एनर्जी, इसको 1 ले लेते हैं। ठीक है, और दूसरी गतिज ऊर्जा क्या होगी, जब ये 2.5 की ऊंचाई से गिरेगी तो m into G into two point five हो जाएगी, यानी कि 2.5 एम जी हो जाएगी। तो कितने की कमी आई, टेन एम जी से 2.5 एम जी जो है कितना कम है, तो 7.5 एम जी कम है। तो 7.5 एम जी की कमी आई। और परसेंटेज में निकालेंगे तो 7.5 की कमी आई। कितने में से? तो 10 में से, ठीक है। और परसेंट के लिए 100 से मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पॉइंट हटाएंगे तो यहाँ पे 0, 100 से 100 कैंसिल, और यहाँ पे 75% की हानि, ये राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किन ऊतकों में कोशिकाएं जीवित, लंबी और कोनों पर अनियमित रूप से स्थूल यानी कि मोटी होती हैं? तो बात करते हैं स्क्लेरेन्काइमा की। ये सब क्या है? स्क्लेरेन्काइमा, कोलेनकाइमा, एरेनकाइमा और पैरेन्काइमा। तो ये सभी जो है पौधे में सरल ऊतक के प्रकार होते हैं। स्क्लेरेन्काइमा जो ऊतक होता है इसमें कोशिकाएं, इसमें मृत कोशिकाएं होती हैं, यानी डेड सेल से ये बना होता है, मृत कोशिकाएं होती हैं। और ये इसमें जो है कोशिकाएं मोटी होती हैं, ठीक है, इसमें कोशिकाएं जो है मोटी होती हैं और इसमें सबसे ज़्यादा मोटी होती हैं। तो इसमें यही पूछा गया मोटी कोशिकाएं होना चाहिए लेकिन जीवित होना चाहिए, तो यहाँ पे मृत कोशिकाएं हैं तो ये ऑप्शन गलत हो जाएगा। और कोलन काइमा की बात करें तो ये जीवित कोशिका भी होती है और ये मोटी कोशिका भी होती है, ठीक है, और ये लंबी कोशिका भी होती है। यहाँ पे आप डायग्राम में देख सकते हैं, ये है कोलन काइमा, ठीक है। तो ये लंबी, मोटी और जीवित कोशिकाएं होती हैं, तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। पैरेन्काइमा की बात करें तो ये जीवित कोशिकाएं होती हैं, इसमें जीवित कोशिकाएं होती हैं, लेकिन इसकी कोशिकाएं जो है पतली होती हैं। इस, इसकी कोशिकाएं कैसी होती हैं? तो पतली होती हैं, ठीक है। तो ये ऑप्शन भी गलत हो जाएगा क्योंकि मोटी कोशिकाएं होनी चाहिए। और एरेनकाइमा की बात करें तो एरेनकाइमा पैरेन्काइमा का ही प्रकार होता है। जो जलीय पौधे होते हैं उनमें एरेनकाइमा होता है, जो कि पैरेन्काइमा का ही एक प्रकार होता है, ठीक है। तो ये भी जीवित और पतली कोशिकाएं होंगी इसमें भी। तो यहाँ पे बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। और बात करते हैं इनके कार्यों की, तो कार्यों से भी क्वेश्चन आता है। पैरेन्काइमा जो टिश्यू होता है इसके कार्य क्या होते हैं? तो पैरेन्काइमा का कार्य होता है कि ये फूड स्टोरेज और प्रकाश संश्लेषण में मदद करता है, ठीक है। और कोलन काइमा की बात करें, कोलन काइमा जो है ये पौधों को संरचना प्रदान करता है, ये जो है पौधों को यांत्रिक संरचना प्रदान करता है। और स्क्लेरेन्काइमा तो ये पौधों को मजबूती प्रदान करता है, ठीक है, मजबूती प्रदान करता है और आंतरिक अंगों की सुरक्षा करता है। तो यहाँ पे अगला क्वेश्चन अब लेते हैं, बेंजीन में सिग्मा और पाई आबंध की संख्या कितनी है? तो बेंजीन इसका फॉर्मूला होता है सी सिक्स एच सिक्स। ये क्या होता है? Benzene C six H six. इसमें कार्बन के छः एटम इस तरह से अरेंज होते हैं, एक कार्बन दूसरे कार्बन के साथ सिंगल बॉन्ड, फिर जो है डबल बॉन्ड, फिर सिंगल बॉन्ड, फिर डबल बॉन्ड, फिर सिंगल बॉन्ड, फिर डबल बॉन्ड, एक छोड़ करके एक डबल बॉन्ड होता है, ठीक है। और हर कार्बन के साथ एक हाइड्रोजन लगा होता है सिंगल बॉन्ड के साथ।
सिंगल बॉन्ड के साथ जो है हर कार्बन के साथ हाइड्रोजन लगा होता है। अब यहाँ पे पूछा गया है कितने सिग्मा बॉन्ड और कितने पाई बंध होते हैं। तो एक सिंगल बॉन्ड में एक सिग्मा बॉन्ड होता है, एक सिंगल बॉन्ड में एक सिग्मा बॉन्ड होता है। और डबल बॉन्ड की बात करें तो एक डबल बॉन्ड में एक सिग्मा बॉन्ड भी होता है और एक पाई बॉन्ड भी होता है। और ट्रिपल बॉन्ड की बात करते हैं तो ट्रिपल बॉन्ड में एक सिग्मा बॉन्ड होता है और दो पाई बॉन्ड होते हैं। ठीक है, तो अब यहाँ पे हम कैलकुलेट कर सकते हैं टोटल कितने सिंगल बॉन्ड है। तो टोटल जो है आप देखेंगे हाइड्रोजन कितने हैं, छः हैं और हर हाइड्रोजन सिंगल बॉन्ड में लगा हुआ है, तो यानी कि छः हो गए हाइड्रोजन वाले सिंगल बॉन्ड। और कार्बन वाले कितने हैं, कार्बन कार्बन के तो तीन हैं, क्योंकि एक एक छोड़ करके हैं, एक दो तीन। ठीक है, तो छः तीन नौ जो है सिंगल बॉन्ड है, तो नौ सिग्मा बॉन्ड तो टोटल ये हो गए, नौ सिग्मा बॉन्ड टोटल ये हो गए। और डबल बॉन्ड में भी एक सिग्मा बॉन्ड होगा, ठीक है, एक डबल बॉन्ड में भी एक सिग्मा बॉन्ड होता है, तो तीन डबल बॉन्ड है, एक दो तीन, तो तीन सिग्मा बॉन्ड और हो जाएंगे, तो प्लस तीन सिग्मा बॉन्ड और हो जाएंगे। और डबल बॉन्ड में एक पाई बॉन्ड भी होता है, तो तीन अगर डबल बॉन्ड है तो तीन पाई बॉन्ड हो जाएंगे। ठीक है, तो सिग्मा बॉन्ड टोटल कितने हो गए, तो नौ तीन बारह हो गए सिग्मा बॉन्ड, और पाई बॉन्ड कितने हो गए, तो तीन पाई बॉन्ड। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर होगा, बारह और तीन। अगला क्वेश्चन है, एक वक्रीय दर्पण जिसमें परावर्तन सतह अंदर की ओर वक्रीय होती है उसे क्या कहा जाता है? तो वक्रीय दर्पण यानी कि कर्व मिरर। तो कर्व मिरर क्या होता है, तो कोई कांच का गोला है, ठीक है, उसमें से इतना हिस्सा अगर हमने काट दिया और इसकी किसी भी तरफ अगर हम पॉलिश कर देते हैं तो वो बन जाता है कर्व मिरर यानी कि वक्रीय दर्पण। और पॉलिश अगर ऊपर जो उठा वाला हिस्सा है इधर की तरफ करते हैं तो ये बन जाता है अवतल दर्पण। और इसकी जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस होती है यानी कि परावर्तन सतह वो अंदर की ओर होती है। ठीक है, इसमें आप देख सकते हैं ये इधर की ओर रिफ्लेक्टिंग सरफेस है और ये अंदर की ओर है। तो ये कैसा मिरर है, ये कॉनकेव मिरर या इसको कहते हैं अवतल दर्पण, अवतल दर्पण। ठीक है, तो यहाँ पे यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर परावर्तन सतह अंदर की ओर है तो यहाँ पे अवतल दर्पण ये होता है। और उत्तल दर्पण क्या होता है, तो उत्तल दर्पण में जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस होती है यानी पॉलिश जो है इधर अंदर की ओर की जाती है पॉलिश, यानी कि रिफ्लेक्टिंग सरफेस किधर होगी, जो उभरा हुआ वाला भाग होगा ऊपर की तरफ जो होगा उधर जो है रिफ्लेक्टिंग सरफेस होगी। ठीक है, तो ये कैसा मिरर होता है, ये होता है कॉन्वेक्स मिरर यानी कि उत्तल दर्पण। तो इस तरह से आप आराम से निकाल सकते हैं। अब इसमें और भी कई चीज़ें होती हैं, जैसे कि ये जो कांच का गोला रहा होगा इसका पहले कोई सेंटर रहा होगा, तो सेंटर जो है ये है, तो ये सेंटर जो होता है यही जो है इस मिरर का क्या हो जाता है, सेंटर ऑफ कर्वेचर, जिसको वक्रता केंद्र कहते हैं। ठीक है, और ये जो मिरर है इसमें बीचों बीच में क्या होता है? पोल होता है। तो सेंटर ऑफ कर्वेचर से लेकर के पोल तक के बीच की जो दूरी होती है इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं वक्रता त्रिज्या यानी कि रेडियस, और इसको कैपिटल आर से प्रदर्शित करते हैं। और जो सेंटर ऑफ कर्वेचर यानी कि यहाँ से पोल तक के बीचों बीच में, बीचों बीच में एक मध्य बिंदु जो होता है उसको कहते हैं फोकस बिंदु। ठीक है, वो क्या होता है? फोकस बिंदु। तो अगर पूछा जाए फोकस लंबाई जो है रेडियस की कितनी होती है, तो रेडियस की आधी होती है, क्योंकि ये बीचों बीच में होगा तो फोकस बिंदु क्या हो जाएगा? आर का आधा हो जाएगा, रेडियस का आधा हो जाएगा। ठीक है, और पोल से वक्रता केंद्र से जाती हुई ऐसे जो लाइन होती है उसको क्या कहते हैं? प्रिंसिपल एक्सिस यानी कि प्रधान अक्ष कहते हैं या मुख्य अक्ष कहते हैं। तो यहाँ पे ये सब भी आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, कॉपर सल्फेट का जलीय विलयन कैसा होता है? कॉपर सल्फेट का जलीय विलयन, यहाँ पे पूछा गया कॉपर सल्फेट का जलीय विलयन लिटमस पेपर के साथ कैसा रिएक्शन करेगा। तो कॉपर सल्फेट यानी कि सी ओ एस ओ फोर, ये क्या है? कॉपर सल्फेट है। ठीक है, तो इसका जो जलीय विलयन होगा वो होता है अम्लीय। कैसा होता है? अम्लीय यानी कि एसिडिक होता है। तो अगर अम्लीय है तो अम्ल जो है क्या करता है? नीले लिटमस पेपर को लाल करता है। ठीक है, अम्ल नीले लिटमस पेपर को लाल करता है। इसको शॉर्ट ट्रिक से आप याद रख सकते हैं, अनिल और छलनी। ठीक है, तो अम्ल क्या करता है? नीले को लाल करता है, और जो क्षार होता है क्षार लाल को नीला करता है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? कॉपर सल्फेट का विलयन अगर अम्लीय है तो नीले को लाल करेगा, यानी कि सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक ध्वनि तरंग की आवृत्ति चार किलो हर्ट्ज है और इसकी तरंग दैर्ध्य है चालीस सेंटीमीटर, तो ध्वनि तरंग द्वारा तीन दशमलव दो किलोमीटर की दूरी तय करने में कितना समय लगेगा? तो आवृत्ति यानी फ्रीक्वेंसी कितनी दी गई है? चार किलो हर्ट्ज। तो यहाँ पे किलो हर्ट्ज में दिया गया है, इसको हर्ट्ज में चेंज करना होगा क्योंकि एसआई यूनिट क्या होती है आवृत्ति की, हर्ट्ज होती है। तो इसको एक हज़ार से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा चार हज़ार हर्ट्ज। और तरंग दैर्ध्य कितनी दी गई? चालीस सेंटीमीटर। तो तरंग दैर्ध्य यानी कि लैम्डा ये है चालीस सेंटीमीटर। इसको भी मीटर में चेंज करना होगा तो इसको सौ से डिवाइड कर देंगे तो ये हो जाएगा पॉइंट फोर मीटर। और दूरी कितनी दी गई है? तो तीन दशमलव दो kilometre, three point two kilometre distance दी गई है। तो यहाँ पे इसको भी मीटर में चेंज करना होगा तो तीन हज़ार दो सौ मीटर हो जाएगा, एक हज़ार से मल्टीप्लाई करेंगे। तो निकालना क्या है यहाँ पे, समय निकालना है। तो टाइम इक्वल टू क्या होता है? डिस्टेंस अपॉन स्पीड, समय बराबर दूरी बटे चाल। तो दूरी तो दी गई है तीन हज़ार दो सौ मीटर और स्पीड, स्पीड हमें नहीं पता है। और जो तरंग की स्पीड होती है स्पीड होती है लैम्डा इंटू फ्रीक्वेंसी के बराबर, ठीक है, यानी कि तरंग दैर्ध्य गुणे फ्रीक्वेंसी के बराबर। तो यहाँ पे तरंग दैर्ध्य कितनी है, पॉइंट फोर है, तो यहाँ पॉइंट फोर इंटू फ्रीक्वेंसी कितनी है, तो चार हज़ार, तो यहाँ पे चार हज़ार हो गया। पॉइंट हटाएंगे तो एक जीरो आ जाएगा यहाँ पे, तीन जीरो से तीन जीरो कैंसिल, चार अट्ठे बत्तीस और चार से आठ जाएगा दो बार, तो यानी कि टाइम कितना आ गया, दो सेकेंड। यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, दो सेकेंड। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका उपयोग जल को कीटाणु रहित बनाने के लिए किया जाता है? तो जल को कीटाणु रहित बनाने के लिए किसका उपयोग करते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ब्लीचिंग पाउडर। ब्लीचिंग पाउडर या इसको विरंजक चूर्ण कहते हैं, विरंजक चूर्ण। इसका फॉर्मूला क्या होता है, तो इसका फॉर्मूला होता है C A O C L two, calcium oxychloride. तो इसका प्रयोग किस लिए करते हैं, तो कीटाणु रहित जल को बनाने के लिए करते हैं। और बात करते हैं यहाँ पे बेकिंग सोडा की, तो बेकिंग सोडा इसका फॉर्मूला होता है N A H C O three, sodium hydrogen carbonate, या इसको सोडियम बाइकार्बोनेट भी कहते हैं। और यही होता है खाने वाला सोडा। अगर इसी में जो है हम मिला देते हैं टार्टरिक एसिड, इसमें अगर हम टार्टरिक एसिड मिला देते हैं तो ये क्या बन जाता है, तो ये बन जाता है बेकिंग पाउडर। क्या बन जाएगा, बेकिंग पाउडर बन जाएगा। और धावन सोडा की बात करते हैं तो इसका फॉर्मूला होता है N A two C O three, जिसको कहते हैं सोडियम कार्बोनेट, सोडियम कार्बोनेट कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, कवक की कोशिका भित्ति किससे बनी होती है? तो कवक यानी कि फंगी, इसकी कोशिका भित्ति यानी कि सेल वॉल किससे बनी होती है? तो यहाँ पे ये क्या है, ये मशरूम है जो कि कवक के ही प्रकार होते हैं। मशरूम किस में आते हैं, तो कवक यानी फंगी में ही आते हैं। और इनकी कोशिका भित्ति किससे बनी होती है, तो इनकी कोशिका भित्ति बनी होती है काइटिन से, ठीक है, काइटिन से बनी होती है। अगर हम बात करें बैक्टीरिया की, तो बैक्टीरिया की कोशिका भित्ति किससे बनी होती है, तो बैक्टीरिया की बनी होती है amino acid, amino acid plus carbohydrate, amino acid और कार्बोहाइड्रेट से बनी होती है बैक्टीरिया की कोशिका भित्ति यानी कि सेल वॉल, ठीक है, ये हो गई बैक्टीरिया की। और अगर हम बात करते हैं कि पौधों की कोशिका भित्ति किससे बनी होती है, तो पौधों की कोशिका भित्ति बनी होती है सेल्यूलोज से, ठीक है। प्लांट्स की जो है, प्लांट्स यानी कि पौधों की कोशिका भित्ति सेल्यूलोज से बनी होती है। अगर जंतुओं की बात करें एनिमल्स की, तो एनिमल्स में कोशिका भित्ति नहीं होती, ठीक है, इस एनिमल्स में कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती। अगला क्वेश्चन है, यदि एक वस्तु की गतिज ऊर्जा इसके प्रारंभिक मान का दो सौ छप्पन गुना हो जाती है तो नया रेखीय संवेग क्या होगा? तो वस्तु की गतिज ऊर्जा अगर दो सौ छप्पन गुना हो जाए तो संवेग पर क्या असर पड़ेगा ये बताना है। तो काइनेटिक एनर्जी यानी गतिज ऊर्जा इक्वल टू होता है half into M into V square, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं गतिज ऊर्जा जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है वी स्क्वायर के।
तो अगर मान लीजिए पहले गतिज ऊर्जा एक थी तो अब दो सौ छप्पन गुना दो सौ छप्पन गुना हो जाएगी, तो यानी कि दो सौ छप्पन हो जाएगी, और ये जो है वी स्क्वायर के बराबर है। ठीक है, तो वेग पर क्या प्रभाव पड़ेगा, तो v equal to हो जाएगा अंडर रूट दो सौ छप्पन, यानी कि v equal to क्या हो जाएगा सोलह। तो अगर गतिज ऊर्जा दो सौ छप्पन गुना हो जाती तो वेग कितना गुना हो जाएगा, सोलह गुना हो जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे संवेग के बारे में लेकिन हमें बताना है, तो संवेग p equal to क्या होता है, m इंटू we होता है। तो यहाँ पे अगर पहले एम वी था संवेग और वेग को अगर हम सोलह गुना कर देंगे तो यहाँ पे संवेग भी क्या हो जाएगा, सोलह गुना हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसके प्रारंभिक मान का सोलह गुना हो जाएगा। सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सूत्री विभाजन के चरण का नाम बताएं जिसके दौरान विभाजित सेल के गुणसूत्र मध्य रेखा पर स्थित होते हैं। तो सूत्री विभाजन क्या होता है, सूत्री विभाजन जिसको कहते हैं मिटोसिस। एक होता है अर्धसूत्री विभाजन जिसको कहते हैं मियोसिस, और सूत्री विभाजन क्या होता है, मिटोसिस। तो ये किस लिए होता है, तो ये शरीर के किसी भी भाग में कोशिकाओं की संख्या बढ़ाने के लिए जो है सूत्री विभाजन होता है। ये जो है कई स्टेज में होता है, जैसे कि ये है इंटरफेज, और ये है प्रोफेज, ये है मेटाफेज, ये है एनाफेज, और ये है टेलोफेज, और ये फिर जो है उसके बाद दो डॉटर सेल्स बन जाती हैं। ठीक है, तो एक कोशिका से दो कोशिका बन जाती हैं सूत्री विभाजन के बाद। तो यहाँ पे जो है बताना है कि कौन से स्टेज में जो है गुणसूत्र बीच में आ जाते हैं मध्य रेखा पर। तो यहाँ पे आप देखेंगे ये जो है मेटाफेज अवस्था में गुणसूत्र जो है बीच में आ जाते हैं मध्य रेखा पर। तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी मेटाफेज। अगला क्वेश्चन है, किसी तरल की समान मात्रा के लिए निम्न में से किस प्रक्रिया की गति सबसे धीमी होगी। यहाँ पे दिया गया क्वथन, तो क्वथन मतलब उबलना, और वाष्पीकरण मतलब वाष्पित होना, हिमीकरण यानी कि उसका जो है ठोस रूप में जम जाना, और संघनन, तो संघनन क्या होता है, वाष्पीकरण का उल्टा होता है। वाष्पीकरण मतलब द्रव से जो है वाष्प के रूप में हो जाता है, और संघनन क्या होता है, वाष्प से फिर से द्रव के रूप में आने को क्या कहते हैं, संघनन कहते हैं। ठीक है, तो इसमें सबसे धीमी प्रक्रिया जो होती है वो होती है वाष्पीकरण की। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एनटीपी पर गैस एक्स के 10 ग्राम का आयतन 5.6 लीटर है, तो एक्स का आणविक भार क्या होगा। तो यहाँ पे दिया गया एक गैस है एक्स, उसका जो है नॉर्मल टेम्परेचर एंड प्रेशर यानी कि एनटीपी पर 10 ग्राम का आयतन 5.6 लीटर है, तो एक्स का आणविक भार यानी कि एटॉमिक मास क्या होगा। तो एनटीपी पर किसी भी गैस का एक मोल का आयतन किसके बराबर होता है, 22.4 लीटर के बराबर होता है। ठीक है, एनटीपी यानी नॉर्मल टेम्परेचर एंड प्रेशर पर एक मोल किसी भी गैस का आयतन जो है 22.4 लीटर के बराबर होता है, इसको आप याद रखिएगा।
अब यहाँ पे बाईस दशमलव चार लीटर एक मोल के बराबर है तो एक लीटर हमें निकालना हो, एक लीटर कितने मोल के बराबर होगा? तो एक बटा बाईस दशमलव चार लीटर के बराबर होगा। और यहाँ पे दिया गया आयतन 5.6 लीटर तो 5.6 लीटर का अगर हमें निकालना हो तो एक बटे बाईस दशमलव चार में ही 5.6 का मल्टीप्लाई हो जाएगा। पॉइंट से यहाँ पे पॉइंट कैंसिल हो जाएगा। छप्पन से अगर इसको काटेंगे 224 को तो ये जाएगा चार बार। तो यानी कि 5.6 लीटर जो है किसके बराबर है? एक बटा चार मोल के बराबर है। एक बटा चार मोल के बराबर है। ठीक है, और यहाँ पे ये कितना है? तो 10 ग्राम है। तो यानी कि एक बटा चार मोल जो है किसके बराबर है? 10 ग्राम के बराबर है। ठीक है, एक बटा चार मोल दस ग्राम के बराबर है। अगर हमें एक मोल में निकालना हो, एक मोल किसके बराबर होगा? तो दस और चार का जो है इधर आएगा तो मल्टीप्लाई होगा, यानी कि चालीस ग्राम के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ पे एक मोल चालीस ग्राम के बराबर है, यानी कि ये इसका क्या हो गया? ये मोलर मास हो गया चालीस ग्राम। ठीक है, ये क्या हो गया? मोलर मास। अगर मोलर मास चालीस ग्राम है तो मॉलिकुलर मास क्या हो जाएगा? तो मॉलिकुलर मास यानी कि आणविक भार इसका हो जाएगा चालीस यू. ठीक है, चालीस यू इसका आणविक भार हो जाएगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर होगा चालीस। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, कार्बन डाइऑक्साइड में कार्बन की प्रतिशत मात्रा क्या होगी? तो CO2 यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड, तो इसमें कार्बन का एक एटम है और कार्बन के एक एटम का एटॉमिक मास कितना होता है? तो बारह यू होता है। ठीक है, और ऑक्सीजन के दो एटम है और एक एटम का होता है सोलह यू, तो सोलह गुणे दो हो जाएगा। ठीक है, यानी बारह प्लस सोलह दूनी बत्तीस, कितना हो गया टोटल? चौवालीस यू. ठीक है, ये हो गया कार्बन डाइऑक्साइड का मॉलिकुलर मास चौवालीस यू. तो इसमें से कार्बन कितना है? तो चौवालीस में से कार्बन का कितना है? कार्बन का अकेले बारह है और परसेंट के लिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है, चौवालीस में से बारह और हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दिया तो जो है कार्बन का परसेंटेज आ जाएगा। तो यहाँ पे चार से काटेंगे, चार से ग्यारह बार जाएगा और ये तीन बार जाएगा, यानी कि तीन सौ बटे ग्यारह। और इसको अगर आप डिवाइड करेंगे तो ग्यारह दूनी बाईस, ठीक है, और यहाँ पे बचा आठ, ग्यारह सत्ते सतहत्तर, तो सत्ताईस पॉइंट समथिंग आएगा। यहाँ पे डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा सत्ताईस पॉइंट थ्री। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसका उपयोग अम्लीय और उदासीन विलयनों के बीच फर्क करने के लिए नहीं किया जा सकता? तो यहाँ पे दिया गया है phenolphthalein, universal indicator, methyl orange और इोसिन। इसमें से बताना है अम्ल और उदासीन विलयनों के बीच में फर्क करने के लिए किसका प्रयोग नहीं किया जा सकता। ये सभी क्या है? ये सभी इंडिकेटर्स हैं, यानी अम्ल और क्षार सूचक हैं। ठीक है, तो अगर हम बात करते हैं फिनोप्थलीन की, तो फिनोप्थलीन की अगर हम क्रिया कराते हैं पानी से, मान लीजिए कराते हैं, या पानी कैसा होता है? उदासीन होता है। ठीक है, तो पानी से अगर क्रिया कराते हैं तो ये जो है कोई कलर नहीं देता। फिनोप्थलीन जो है रंगहीन होता है और पानी के साथ मिलाते हैं तब भी ये रंगहीन रहता है, कलरलेस रहता है, तो पानी के साथ कोई रिएक्शन नहीं करता। अगर इसको जो है अम्ल में मिलाते हैं तो अम्ल में मिलाएंगे तो भी जो है ये क्या होगा? रंगहीन ही रहेगा।
लेकिन इसको जब हम क्षार में मिलाते हैं, क्षार में मिलाते हैं तब जो है ये गुलाबी रंग देता है। क्षार में मिलाते हैं तो गुलाबी रंग देता है इस तरह से, ठीक है। तो यहाँ पे इसका प्रयोग अम्ल और उदासीन विलयनों के बीच में फ़र्क करने के लिए नहीं किया जा सकता, क्योंकि जो है उसके साथ ये रंगहीन ही रहेगा दोनों के साथ, तो ये अम्ल और उदासीन विलयन के बीच में फ़र्क नहीं कर पाएगा। लेकिन जब भी हम क्षार में मिलाएंगे तो गुलाबी रंग देगा, तो इससे जो है हम क्षार की पहचान कर सकते हैं फिनोप्थिलीन से। तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा फिनोप्थिलीन। और अगर हम बात करते हैं यूनिवर्सल इंडिकेटर, तो इससे अम्ल और क्षार सबकी पहचान की जा सकती है, ये दोनों की पहचान कर सकता है। और मिथाइल ऑरेंज जो होता है ये अम्ल में अगर मिलाते हैं तो ये रेड कलर देता है, और क्षार में मिलाते हैं तो येलो कलर देता है, तो ये भी दोनों की पहचान कर सकता है। और इओसिन जो होता है ये अगर अम्ल में मिलाते हैं तो ये पर्पल कलर देता है, ठीक है। तो ये अम्ल और उदासीन विलयन में पहचान कर सकता है, लेकिन फिनोप्थिलीन इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि अम्ल और उदासीन जैसे कि पानी है या कोई भी उदासीन विलयन के बीच में ये पहचान नहीं कर पाएगा। अगला क्वेश्चन है, यदि किसी वस्तु को अवतल दर्पण के वक्रता केंद्र पर रखा गया है तो इसका प्रतिबिंब कैसा बनेगा? तो यहाँ पे दिए गए अवतल दर्पण यानी कि कॉनकेव मिरर दिया गया है, तो इसके सामने जब ऑब्जेक्ट को रखते हैं तो इसका प्रतिबिंब कैसा बनेगा? तो यहाँ पे जो है ये है वक्रता केंद्र, इसका सी सेंटर ऑफ कर्वेचर या वक्रता केंद्र, इस पर ऑब्जेक्ट को रखा जाता है तो इसका जो प्रतिबिंब बनता है यहाँ से इसकी किरण गई और फोकस बिंदु से होते हुए आती है। ऐसे पैरेलल हम खींचते हैं, फिर फोकस बिंदु से इसको वापस लाते हैं, और एक जो दूसरी किरण ले जाते हैं वो फोकस बिंदु से होकर जाती है और फिर इसको पैरेलल ऐसे ले जाते हैं। तो ये दोनों किरण जहाँ पर मिलती है वहीं पर प्रतिबिंब बनता है। तो यहाँ पे इसका प्रतिबिंब वक्रता केंद्र पर ही बनता है, लेकिन कैसा बनेगा? उल्टा बनेगा, उल्टा बनेगा और वस्तु के बराबर बनेगा, वस्तु के बराबर बनेगा। और उल्टा प्रतिबिंब कैसा होता है? तो वास्तविक होता है। उल्टा प्रतिबिंब हमेशा वास्तविक होता है, सीधा प्रतिबिंब आभासी होता है। तो वास्तविक और उल्टा और वस्तु के समान बनेगा। तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, वास्तविक और समान आकार का। अगर मान लीजिए क्वेश्चन पूछा जाता है कि फोकस पर ऑब्जेक्ट को रखा जाता है फोकस पर, तब उसका प्रतिबिंब कैसे बनेगा? तो जब भी फोकस पर रखते हैं तो उसका जो प्रतिबिंब बनता है वो बहुत बड़ा बनता है। वो कैसा बनता है? बहुत बड़ा बनता है। और कहाँ बनता है? तो अनंत पर बनता है। कहाँ बनता है? अनंत पर बनता है। और फोकस बिंदु और पोल के बीच में रखा जाता है ऑब्जेक्ट को, तो उसका प्रतिबिंब कैसा बनता है? तो उसका प्रतिबिंब बनता है दर्पण के पीछे और वस्तु से बड़ा बनता है। और ये प्रतिबिंब फिर कैसा होगा? ये सीधा होगा, ठीक है। और सेंटर ऑफ कर्वेचर से फोकस बिंदु के बीच में अगर हम रखेंगे तो कैसा बनेगा? तो सेंटर ऑफ कर्वेचर से फोकस बिंदु के बीच में अगर यहाँ पे कहीं पे रखेंगे तो भी वस्तु से बड़ा बनेगा और प्रतिबिंब कैसा बनेगा? उल्टा बनेगा और वस्तु से बड़ा बनेगा। और कैसा होगा? वास्तविक और उल्टा।
लेकिन अगर सेंटर ऑफ कर्वेचर से पीछे जितना हम रखते जाएंगे तो उसका प्रतिबिंब कैसा बनेगा, छोटा बनेगा, ठीक है, छोटा और उल्टा और वास्तविक बनता जाएगा। तो ये जो है सभी का आपको मैंने बता दिया है, तो सारी जो है आप याद रखिएगा, ठीक है, इससे क्वेश्चन जरूर आएगा। अगला क्वेश्चन है, उस विटामिन का नाम बताएं जिसकी कमी से अत्यधिक खून बहने लगता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विटामिन के। विटामिन के जो कि ब्लड का थक्का बनाने में सहायक होता है, ठीक है, ब्लड का थक्का यानी कि क्लॉटिंग के लिए ये सहायक होता है। अगर इसकी कमी होगी तो रक्त का थक्का जो है नहीं जम पाएगा, जिसके कारण अत्यधिक खून बह सकता है। तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी विटामिन के। और इसके अलावा और कौन-कौन सी चीज़ें जिम्मेदार होती हैं रक्त का थक्का बनाने के लिए, तो इसके अलावा कैल्शियम जो है सहायक होता है रक्त का थक्का बनाने में, कैल्शियम। और इसके अलावा विटामिन के तो बता ही दिया मैंने आपको, विटामिन के हो गया। और इसके अलावा प्लेटलेट्स, प्लेटलेट्स भी थक्का बनाने में सहायक होती हैं। और इसके अलावा एक प्रोटीन होता है फाइब्रिनोजन, फाइब्रिनोजन, ठीक है, ये भी रक्त का थक्का बनाने में सहायक होता है। तो कैल्शियम, विटामिन के और प्लेटलेट्स और फाइब्रिनोजन, ये सभी रक्त का थक्का बनाने में सहायक होते हैं। और एक बीमारी हो जाती है जो कि आनुवंशिक बीमारी होती है, जिसके कारण रक्त का थक्का नहीं जम पाता है। वो आनुवंशिक बीमारी कौन सी होती है, तो वो होती है हीमोफीलिया, ठीक है, ये जेनेटिक बीमारी होती है जिसके कारण रक्त का थक्का जमने में परेशानी होती है, तो ये भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, अधात्विक गुण बढ़ता है। अधात्विक गुण यानी कि नॉन मेटेलिक करेक्टर। तो जब भी हम आवर्त सारणी में लेफ्ट से राइट जाते हैं तो अधात्विक गुण यानी नॉन मेटेलिक करेक्टर बढ़ता है। और कोई भी प्रॉपर्टी अगर लेफ्ट से राइट जाने पर बढ़ती होती है तो ऊपर से नीचे आने पर क्या होती है, घटती है। पीरियोडिक टेबल में ये पीरियोडिक टेबल का ट्रेंड होता है कि अगर लेफ्ट से राइट बढ़ती होती है कोई चीज़ तो अप से डाउन आने पर घटती है। यानी अधात्विक गुण क्या होगा, अधात्विक गुण अगर हम लेफ्ट से राइट जाते हैं तो बढ़ेगी और ऊपर से नीचे आने पर घटेगी। और जो धात्विक गुण होता है इसी का उल्टा हो जाएगा। धात्विक गुण क्या होगा, लेफ्ट से अगर हम राइट जाएंगे तो ये जो है घटेगी और ऊपर से नीचे आएंगे, अप से डाउन आएंगे तो बढ़ेगी, ठीक है। आप पीरियोडिक टेबल में देख भी सकते हैं, मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे बोरोन होता है और यहाँ से जिगजैग लाइन शुरू होती है जो कि मेटलॉइड्स की लाइन होती है अर्धधातुओं की, ठीक है, ये अर्धधातुओं की होती है। तो इसके बाईं तरफ जो है सभी क्या होती हैं, धातुएं होती हैं, इधर जो है मेटल्स हो जाती हैं और इधर जो है अधातुएं होती हैं, इधर क्या होती हैं, अधातुएं होती हैं। तो बाईं तरफ जो है आप देखेंगे जितना हम दाईं तरफ जाते हैं धात्विक गुण कम होता है, ठीक है, दाईं तरफ जाएंगे तो धात्विक गुण कम होगा यानी कि अधात्विक गुण बढ़ेगा। लेफ्ट से राइट जाने पर अधात्विक गुण बढ़ेगा, धात्विक गुण क्या होगा, कम होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, अधात्विक गुण बढ़ता है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सोडियम से क्लोरीन। सोडियम आप देख सकते हैं कहाँ पे है, सोडियम है आपका यहाँ पे फर्स्ट ग्रुप में और क्लोरीन यहाँ पे है एकदम राइट साइड में यहाँ पे है।
तो इधर से अगर हम इधर जाएंगे तो अधात्विक गुण क्या होगा, बढ़ेगा। तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, वायु का निरपेक्ष अपवर्तनांक कितना होता है? तो अपवर्तनांक जो होता है वायु का वो होता है one point zero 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 three. तो यहाँ पे ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये वायु का अपवर्तनांक होता है, ठीक है। और अपवर्तनांक इसको म्यू से प्रदर्शित करते हैं और ये सी अपॉन वी के बराबर होता है। सी यानी कि प्रकाश की निर्वात में चाल, प्रकाश की निर्वात में चाल हो गया सी, और वी यानी कि प्रकाश की माध्यम में चाल, ठीक है। तो ये जो है इसका फॉर्मूला होता है। और यहाँ पे और भी कई चीज़ों का पूछा जाता है जो मैं आपको बता दे रहा हूँ, जैसे कि जल का, तो जल का जो है अपवर्तनांक होता है वन पॉइंट थ्री थ्री। और कांच का कितना होता है, कांच का पूछा जाता है तो कांच का होता है वन पॉइंट फाइव होता है। और हीरे का पूछा जाता है, डायमंड का, तो हीरे का होता है टू पॉइंट फोर टू, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, हमारी आवश्यकता के अनुसार धातु को अलग अलग आकार दिए जा सकते हैं क्योंकि उनमें निम्न में से कौन से गुण होते हैं। तो धातुओं में कई गुण होते हैं, यहाँ पे जितने गुण दिए गए हैं सभी गुण होते हैं, लेकिन यह बताना है कि किस गुण के कारण इनको अलग अलग आकार दिया जा सकता है। तो चालकता की बात करते हैं तो चालकता का मतलब कि ये विद्युत और ऊष्मा के चालक होते हैं। और सोनोरस्टी की बात करें तो इसमें सोनोरस्टी का मतलब होता है कि ये सोनोरस होते हैं, यानी कि इसमें बेल लाइक साउंड आती है, ठीक है, इसमें घंटी की तरह आवाज़ आती है धातुओं से। और तन्यता का मतलब हो गया कि डक्टिलिटी, यानी कि इनके तार खींचे जा सकते हैं। तो तन्यता जो गुण होता है इसके कारण धातुओं के तार खींचे जा सकते हैं। और चालकता का मतलब कि ये विद्युत के चालक और उष्मा के चालक होते हैं, ये बता ही चुका हूँ। आघात वर्धनीयता, आघात वर्धनीयता का मतलब मेलेबिलिटी, तो इसके कारण क्या होता है, तो इस गुण के कारण धातुओं की सीट्स बनाई जा सकती हैं, इनको पीट करके इनकी पतली चादरें बनाई जा सकती हैं। तो ये होता है आघात वर्धनीयता। और तन्यता का मतलब तार खींचे जा सकते हैं, यानी डक्टिलिटी, ठीक है। तो इन्हीं दोनों गुणों के कारण धातुओं को कोई भी आकार दे सकते हैं, हम उनको पीट करके उनकी चादरें बना सकते हैं, खींच करके तार बना सकते हैं, तो कोई भी आकार उनको दे सकते हैं। और यहाँ पे डी ऑप्शन है आघात वर्धनीयता और सोनोरस्टी, तो सोनोरस्टी तो यहाँ पे गलत ऑप्शन हो जाएगा, तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा आघात वर्धनीयता। अगला क्वेश्चन है, यदि पाँच सेकंड में कोई वस्तु का वेग पाँच मीटर पर सेकंड से बढ़कर दस मीटर पर सेकंड हो जाए तो उसका त्वरण कितना होता है? त्वरण यानी कि एक्सेलरेशन, इसका फॉर्मूला होता है v minus U upon T. V यहाँ पे अंतिम वेग होता है, यू यहाँ पे प्रारंभिक वेग होता है, ठीक है। तो यहाँ पे अंतिम वेग कितना है, दस मीटर पर सेकेंड, तो दस माइनस यू कितना है, पाँच मीटर पर सेकेंड, और बटे टाइम, टाइम पाँच सेकेंड दिया गया तो पाँच, तो यहाँ पे पाँच बटे पाँच यानी कि एक मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ये हो जाएगा एक्सेलरेशन, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को किस नाम से जाना जाता है? ठोस कार्बन डाइऑक्साइड इसको शुष्क बर्फ कहते हैं, ठीक है, ड्राई आइस या शुष्क बर्फ कहते हैं।
तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, सूखी बर्फ़ जो है क्या होती है? ये होती है ठोस कार्बन डाइऑक्साइड। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करता हूँ। वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। और जो दोस्त नए हैं चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो अपलोड होते ही उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.